हमने अपना सामान पेक किया और सामान लेके हम निकल गए अपने सफर की ओर हम आटो में बैठे और हम पहुँचे मिस हमारे रिल्वेशेशन जहाँ पर कुछ इंतिजार के बाद हमारे ट्रेन भी आ चुकी थी सुबह के तीन बजरे थे और हमारी ट्रेन भी आ गई और ट्रेन में चड़के हम इतना ठक गए थे कि मुझे नीन दा गई हमारा ट्रेन का सफर पूरा हुआ और हम पहुचे न्यूजल पैगोडी रिल्वेशेशन जहाँ पर कैव वाले भाईया हमारा इंतिजार कर रहे थे इसके बाद हम निकल गए करशियों की तरफ जो दार जिलिंग में स्थित है यहां के नजारे दिल को मुझे लेने वाले थे इन खुबसरत नजारों के बीच में हमें एक वाटरफॉल दिखा वहाँ पर हमने कुछ फोटोस भी क्लिक की इसके बाद हम पहुँच गए करशियों की मेंन मार्केट में जो यह आप पट्रियां देख रहे हैं इनमें टर ट्रेन चलती है यह है हमारे गेस्ट हॉस के बाहर कर नजारा गेस्ट हॉस के बाहर बादलों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे बादल धरती पर उतर आए हैं यहां मेरे मुलका तो एक प्यारे से डॉगी से ऐसे ही मिली मॉग्स एकने के लिए प्लीज लाइक शियर और सिस्क्राइब